Hello students, welcome to the Sun Academy इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे Chemical Coordination के Short Questions को और ये Short Questions यहाँ पर आपके सामने Solved हैं इनको आज हम इस वीडियो में देखेंगे और अगर आप चाहें तो इसके Screenshot निकाल कर इने लख सकते हैं और ये जो Questions हैं ये किस तरह से इनके answers आपने लिखने हैं और कैसे ये Questions जो है वो पूछे जा रहे हैं इन Questions की psychology क्या है ये Questions क्या चाह रहे हैं हमसे क्या पूछ रहे हैं ये हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो आईए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को अब सबसे पहले यहां पर short question में जो पहला question है वो है why hydrophilic hormones need secondary messenger आपको पता है जो hydrophilic hormones होते हैं वो cell की membrane को पार नहीं कर सकते और वहां पर जाकर वो directly किसी भी वहां पर जो receptor होते हैं उनके साथ अंदर attach नहीं हो सकते इसलिए उन्हें secondary messenger की जरुवत होती है क्योंकि वो cytoplasm से cell के cytoplasm में नहीं जा सकते हैं सिर्फ membrane पर जो receptor होते हैं उनके साथ वो आकर बाइंट करते हैं जिसलिए उनके पास उन्हें एक ऐसा secondary messenger चाहिए एक ऐसा molecule चाहिए जो उनका message उनकी information जो है वो न्यूकलस तक लेकर जाए तो इसलिए इन्हें secondary messenger की जरुवत होती है अब यहां पर पूछा जा रहा है why क्यों जरुवत होती है secondary messenger की तो आपने यहां पर जो है इसका answer इस तरह से लिखना है कि जैसे कि peptide हार्मून है या फिर catacolamine है यह सारे hydrophilic hormones है और यह cell membrane को पास नहीं कर सकते इसलिए अपना message जो है वो पहुचाने के लिए इन्हें secondary messenger की जरुवत होती है और यहां पर यह secondary messenger AMP हो सकता है या फिर calcium ion हो सकते है cyclic AMP का मतलब क्या है कि cyclic adenosine monophosphate तो इस तरह से इसका जो है वो answer होगा second question को देखें तो second question कह रहा है कि why hormones are called chemical messengers hormone को chemical messenger क्यों कहा जाता है messenger का मतलब होता है message पहुंचाने वाला तो hormones are called chemical messenger because they transmit signals between the cells and tissues वो cell और tissues के बीच में signals को transmit करते हैं तो जो signal को एक जगा से दूसरी जगा तक signal को transmit करता है उसे हम messenger ही कहते हैं तो ये gland से produce होते हैं और ये molecule blood के जरीए transfer होते हैं और एक communication का रास्ता जो है provide करते हैं message जो है वो एक organ से दूसरे organ तक एक tissue से दूसरे tissue तक ये message को ले जा रहे हैं और ये chemical के form में उस message को ले जा रहे हैं इसलिए hormones को chemical messenger कहा गया है तो इसका answer यहां पर ये है थर्ड question को देखे हैं तो why posterior pituitary is called neurohypophysis posterior pituitary को neurohypophysis क्यों कहा जाता है posterior pituitary is called neurohypophysis आपको पता है जो pituitary के दो पार्ट है एक है anterior pituitary और दूसरा है posterior pituitary anterior pituitary gland को हम कहते हैं adenohypophysis जबके posterior pituitary को कहते हैं neurohypophysis तो अब ये neurohypophysis का word हमें क्या बता रहा है ये हमें यहां पर बताना है तो because it is an extension of neural tissue क्योंकि हमारे brain के जो tissues हैं वो neurons हैं neural tissue हैं और उनकी extension है उसका मतलब है कि वहां पर जो nerves हैं वो nerves इस तरह से आ रही हैं और वो nerves वहां पर आकर खतम हो रही हैं तो ये जो पूरा tissue है ये कौन सा बन रहा है ये nerve tissue बन रहा है तो इसलिए ये जो part बन रहा है ये neural tissue का है neural tissue की छोटी सी extension है ये हमारा posterior pituitary इसलिए इसको neurohypophysis कहा जा रहा है इस टोर और रिलीज oxytocin and vasoprin vasoprin जो है ये ADH को कहा जाता है तो ये दो हार्मून को release करता है ये भी आपने साथ में add कर देना है neural word जो है ये reflect कर रहा है neural origin को क्योंकि ये हमारे neuron से जो है brain से originate हो रहा है वहां से brain से शुरू हो रहा है इसलिए इसको neural hypothesis कर जा जा रहा है और neural word जो है ये brain को या फिर neuron को और neural tissues को शो कर रहा है उसके बाद है in list of hormones of anterior pituitary तो ये बहुत simple है आपके बुक में जो hormones लिखे हुए है anterior pituitary से जो भी hormones रिलीज हो रहे है growth hormone है और thyroid stimulating hormone है इनका थोड़ा सा function भी यहां पर जो है वो describe किया गया है adeno corticotropin hormone है यहां पर आपको hormones देखने को मिल रहे है उसके बाद follicle stimulating hormone है leuternizing hormone है prolactin hormone है और melanocyte stimulating hormone तो ये जो भी hormones है ये हमारे anterior pituitary से आ रहे है और इनका थोड़ा सा function जो है वो आपने यहां पर describe कर देना है तो ये इसका answer हो जाएगा उसके बाद number five है question number five कहरा है कि why pancreas is called exocrine and endocrine gland pancreas को exocrine और endocrine दोनों gland क्यों माना जाता है pancreas जो है वो आपको पता है exocrine gland है और साथ में ये endocrine gland भी है endocrine का मतलब है कि वो अपनी secretion blood के अंदर show करें और exocrine का मतलब है वो किसी duct के अंदर अपनी secretion को जो है वो release करें तो ये कहलाता है endocrine as well as exocrine मतलब कि दोनों role play करता है ये pancreas तो अब pancreas की बात करें तो pancreas exocrine gland इस तरह से है क्योंकि वो digestive enzyme जो है वो digestive track के अंदर एक duct के अंदर release कर रहा है तो जो digestive मतलब कि pancreatic juice है उसके अंदर जो भी enzymes है वो एक duct के अंदर आ रहे है pancreatic duct के अंदर आ रहे है तो वो role play कर रहा है as exocrine gland साथ में ये अपने जो भी हार्मोन्स है insulin है glucagon है ये हार्मोन्स ये release कर रहा है blood stream के अंदर जो के sugar की level को control कर रहे है तो इस तरह से ये endocrine role भी play कर रहा है तो इसलिए क्योंकि ये दोनों role play करता है इसलिए इसको endocrine and exocrine gland माना जाता है तो ये इसका अंसर होगा number 6 को देखें why secretion of adrenal cortex and are called corticosteroids adrenal cortex की जो secretions है जो भी हार्मोन्स है उनको हम corticosteroid कहते हैं तो ऐसा क्यों है इसको corticosteroids का नाम क्यों दिया गया है adrenal cortex की secretion को तो the secretion of adrenal cortex are called corticosteroids because they are steroids produced by adrenal cortex ये word जो है steroid word show कर रहा है कि ये जो भी hormones है ये सारे steroid hormones है इसका मतलब है ये किसके बने है लिपिट्स के हार्मून बने हुए है और कॉर्टिको जो है ये शो कर रहा है एडेनल कॉर्टेक्स को कॉर्टेक्स का वर्ड और ये स्टिरोइड का वर्ड ये दोनों मिलकर ये कॉर्टिको स्टिरोइड का वर्ड बना रहे हैं यह steroids हैं जो के produce हो रहे हैं यह hormone जो है इनकी nature steroid है और यह adrenal cortex से produce हो रहे हैं इसलिए इसको cortico steroid कहा जा रहा है These hormones are classified into man types mineralocorticoid और glucocorticoid यह जो भी hormones हैं यहां पर यह सारे hormones क्या कर रहे हैं इन सभी को हम cortico steroid कहा रहे हैं और इनका थोड़ा सा function यहां पर express करेंगे तो इनकी जो हमारी length है इस question की वो maintain रहेगी नमबर उसके बाद हमारे पास जो question आ रहा है वो 7 है 7 में यह थोड़ा सा long question के तोर पे हमारे मौजूद है इतना long नहीं है लेकिन इसके अंदर जो आपके पास जो पूछा जा रहा है differentiate करना है आपको बहुत सारे इसके अंदर trums है उनको आपने simple trums में के अंदर इनको क्या करना है differentiate करना है उनके बीच में difference बताना है तो सबसे पहले हमारे पास है hypothyroidism और hyperthyroidism यह थाइरोडिसम जो होती है यह हमारे पास show करती है कि thyroid hormone का level बढ़ रहा है या कम हो रहा है अगर बढ़ रहा है तो इसका मतलब है यह क्या है hyperthyroidism है और कम हो रहा है तो इसका मतलब है hypothyroidism है तो यह दोनों जो है इनको आपस में differentiate करना है इनके बीच में आपने क्या बताना है difference बताना है तो सबसे पहले इसमें देखें तो इसके अंदर hypothyroidism के अंदर क्या है insufficient production of thyroid hormone thyroid hormone की production क्या है कम है insufficient है साथ में lead to fatigue इसके अंदर fatigue होता है weight gain होता है और cold sensitivity होती है often caused by autoimmune disorder and iodine deficiency ये दो तरह इनके caused जो हैं वो दो हैं autoimmune disorder और iodine deficiency जबके हमारे पास जो hyperthyroidism है इसके अंदर क्या हो रहा है excessive production हो रही है मतलब कि ज़्यादा produce हो रहा है thyroid hormone और उसके बाद इसमें जो symptoms आ रहे हैं वो कौन से हैं वो है weight loss साथ में irritability rapid heart beat और heat intolerance और साथ में इसकी वज़ा से क्या होती है graves disease होती है और बाकी thoride nodules ये भी एक disease है जो के यहां पर होती है ये कास करती है इससे उसके बाद हमारे पास insulin और glucagon के function के बीच में क्या difference है इनको देखना है तो यहां पर insulin जो है वो high blood sugar level होगी तब release होगा जब के glucagon जो है वो तब release होगा जब sugar level कम होगी insulin जो है वो sugar के level को कम करता है जब के glucagon बढ़ाता है क्योंकि यहां पर कम है यहां पर ज़्यादा है यसलिए तो यहां पर यह कुछ differences इनके और भी हैं जो आप यहां पर देख सकते है citonin and parathoride hormone तो यह दो hormones जो है यह क्या करते हैं यह थाराइड एक तो thारोइड आर्मन है और एक है parathoride hormone यह थाराइड gland से release होता है यह parathoride gland से release होता है calcium level inhabiting release of calcium from bones यह क्या करेगा जब calcium level जो है वो क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी जब calcium level बढ़ जाएगी तब release होगा और यह blood के calcium level को reduce करेगा करेगा बढ़ाएगा इसका मतलब है यह दोनों क्या करें कैल्शियम की लेवल को मैंटेन करें कुछ और डिफरेंसेज हैं जो यहां पर आप इसको देख सकते हैं उसके बाद है लिपोफिलिक और हाइड्रोफिलिक हार्मून्स इस इन दोनों हार्मून्स के बीच में हमें क्य के एक्जम्पल्स हैं और यह जो है बाइंड होता है सेल के अंदर साइटोप्लाजम में जबके यहां पर बाकी के जो हार्मून्स हैं जैसे के हमारे पास यह हाइड्रोफिलिक हार्मून्स यह लिपिट के अंदर इन सॉल्यूबल हैं वाटर के अंदर सॉल्यूबल हैं और यह जो है cell membrane को पास नहीं कर सकते और यह जो है surface पर हमारी cell membrane पर इनके receptor मौझूद होते हैं वहां पर यह bind करते हैं तो यह हमारे पास differences हो गए इनके बीच में उसके बाद कुछ terms हैं जिनकी definition बतानी है और यह terms यहां पर आपको दिख रहे हैं हार्मून गौइटर थाइमोजिन और जी एन टी एचे अट्रियोनेटर हार्मून और साथ में इराइध्रोपॉइटन यह सारे इनकी जो definition है वह यहां पर लेकी हुई है हार्मून की definition बहुत सिंपल है आपने सबसे पहले पड़ी है गौइटर क्या होता है गौइटर थारोइट की जो है थोड़ी सी enlargement हो जाती है आयोडीन की deficiency की वज़ा से हमारे पास थारोइट जो गिलेंड होता है वो थोड़ा बड़ा हो जाता है उसे हम गौइटर कहते हैं थायमोजन जो है यह हार्मून है यह थायमोज गिलेंड से प्रोड्यूस करता है यह हमारे कोर्स में नहीं है लेकिन यहां पर लास्ट में question आगया तो इसलिए इसको आप देख लिए आपर गौनेटर ट्रॉपिन जो है यह हार्मून हमारे गौनेट से रिलीज होता है और यह दो हार्मून को प्रोड्यूस करता है यह गौनेटर ट्रॉपिन जो है यह एक्चुली दो हार्मून है एक है LH और एक है FSH इन दोनों को collectively हम कहते हैं गौनेटर ट्रॉपिन और यह हमारे रिप्रोडक्शन को रेगुलेट करते हैं जैसे टेस्टीज और और आवरीज के रिलीज होता है और हमारे यहां पर सोडियम को मेंटेन करता है उसके बाद है एराइटरोपॉईटों यह आपको पता है किडनी से रिलीज होता है और यह दो बॉन के अंदर झाल झाल